नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे नागपुर मंडल द्वारा railway sports stadium Motibagh ground पर तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस कोविड प्रोटोकॉल के सारे नियमों का पूरी तरह से पालन करते हुए हर्षोल्लास से मनाया गया। इस अवसर पर मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल द्वारा राष्ट्रगान के सुमधुर संगीत के साथ तिरंगा फहराया गया। उप्पल ने आरपीएफ स्काउट गाइड नागरिक सुरक्षा संगठन द्वारा प्रस्तुत शानदार परेड में शामिल जवानों से सलामी स्वीकार की। अपने संबोधन में उप्पल ने सभी रेल कर्मियों को शुभकामनाएं दी तथा मंडल की उपलब्धियों के अलावा महाप्रबंधक द्वारा दिए गए संदेश को कर्मियों के लिए पढ़ा व कर्मचारियों से आह्वान किया कि वो लगन एवं निष्ठा के साथ कार्य करते रहें ताकि मंडल आगे भी हर क्षेत्र में नए मुकाम हासिल कर सके। उन्होंने यात्री सुविधा तथा सुरक्षा को प्राथमिकता देने पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि अनुशासित एवं निरंतर प्रयास से हमने कोरोना काल की विपदा में नए कीर्तिमान स्थापित कर सभी वर्ग के लोगों को अभूतपूर्व सुविधाएं प्रदान की है तथा सरकार प्रशासन की मदद करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। देश की अर्थव्यवस्था में रेलवेज की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण तथा सराहनीय रही। इस आशय के विचार उप्पल ने व्यक्त किए। विपरीत परिस्थितियों को मात कर कड़ी मेहनत, लगन, ईमानदारी और समर्पण की भावना से कार्य कर महामेट्रो परिवार ने नई ऊंचाइयां हासिल की हैं। नागरिकों को विश्व स्तरीय परिवहन की सुविधा मुहैया कराना हमारी जिम्मेदारी है। लोगों की आकांक्षाओं और अपेक्षा जब तक पूरी नहीं होगी, हमें कड़ी मेहनत कर नई ऊंचाइयों को हासिल करते रहना है। हर कदम के साथ देशभक्ति के जज्बे को बढ़ाने का आह्वान महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित ने किया। वे महामेट्रो भवन में तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर ध्वजारोहण के पश्चात उपस्थित मान्यवरों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कोविड 19 से मुकाबला करते हुए भी हमें अपने लक्ष्य तक पहुंचने में सफल हो गए हैं। 2019 से शुरू होते हुए अब 2022 आ गया है और आज भी हम पूरी मुस्तैदी और तैयारी के साथ अपनी मंजिल की ओर बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि देश में महामेट्रो को नई पहचान मेट्रो परिवार की कड़ी मेहनत के बल पर प्राप्त हुई है। नागपुर मेट्रो के 13 किलोमीटर लंबे मार्ग पर शीघ्र सेवा प्रारंभ होने का उल्लेख उन्होंने किया। महामेट्रो के ध्वज को ऊंचाइयों पर ले जाने मेट्रो परिवार को उन्होंने बधाई दी। सक्करदरा व्यापारी संघ के तत्वावधान में रोचक आयोजन कैफे डिस्को परिसर में गणतंत्र दिवस का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस वर्ष नन्हे मुन्ने दर्श एवं प्रिंस चौधरी के हाथों ध्वज फहराया गया। कार्यक्रम में उपस्थित कवि अनिल मालोकर ने कहा कि यह देखकर बड़ी प्रसन्नता होती है कि व्यापारियों की यह संस्था निरंतर जनता के लिए सेवारत रहती है। सभी राष्ट्रीय पर्व भी उत्साहपूर्वक मनाए जाते हैं। डॉक्टर मनमोहन राठी ने कहा कि हाल ही में रक्तदान शिविर का आयोजन शानदार रहा एवं शीघ्र ही चिकित्सा शिविर का आयोजन किया जाएगा।
कार्यक्रम का संचालन नरेंद्र सतीजा ने किया। आभार राजू कावले ने माना। कार्यक्रम में अध्यक्ष सतीश चौधरी, कार्याध्यक्ष सत्तार खान पठान, कोषाध्यक्ष डॉक्टर बादल गोस्वामी, उपाध्यक्ष गणेश जायसवाल, सुधाकर राउत आदि मान्यवरों और सक्करदरा व्यापारी संघ के पदाधिकारियों तथा सदस्यों की उपस्थिति रही। गणपति सेना उत्सव मंडल मोतीबाग के तत्वावधान में तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए बड़े ही उत्साह के साथ मनाया गया। इस अवसर पर प्रमुख अतिथि नेचुरोपैथी व योग थेरेपिस्ट डॉक्टर प्रवीण डबली के हाथों ध्वजारोहण किया गया। इस अवसर पर मंडल के पदाधिकारी दीपांकर पाल, राजेश रामटेके, जी एन पटनायक, मर्फी हिरडे, चिंतला प्रकाश राव, राजू यादव, गुरुवचन सिंह खोकर, रामकृष्ण पटनायक, सुरेश रावड़ा, भूपेश रामटेके, पूर्व पटनायक, कृष्ण वेणी पटनायक आदि मान्यवर प्रमुखता से उपस्थित थे। इस अवसर पर परिसर के बच्चों में चॉकलेट और मिठाई वितरण किया गया। भारतीय जनता पार्टी प्रभाग एक में Trikoni park, Shivgiri, Shambhu Chowk, Ahuja Nagar, Kade layout, housing board व सिंधु बालोद्यान में सदर भाग सरसंघचालक अनिल भारद्वाज, पूर्व विधायक डॉक्टर मिलिंद माने, पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा, उत्तर मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी, मंगलवारी जोन सभापति प्रमीला मथरानी, कर वसूली समिति सभापति महेंद्र धनविजय, नगर सेविका सुषमा चौधरी, उत्तर नागपुर महिला अध्यक्ष सरिता माने की प्रमुख उपस्थिति में ध्वजारोहण का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर वार्ड अध्यक्ष मनीष दासवानी, जगदीश वंजानी, उषा दानी, सीमा मेश्राम, विजय केवल रामानी, किशोर धनवानी, राजेश धनवानी, विजय तांबे, संतोष डेम्बला, भाऊराव पुष्तकर, अमिताभ मेश्राम, रति वंजानी, पूजा मोरियानी, समर्थ नंदकिशोर वर्मा, रवि जेसवानी, कमल चेलानी, राजेश भट्ट, प्रमोद देव, राजकुमार ढोलवानी, कन्हैया रूपचंदानी आदि भाजपा पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। सिंधु युवा शक्ति सामाजिक एवं बहुउद्देशीय संस्था नागपुर की ओर से गणतंत्र दिवस पर आयोजित ध्वजारोहण कार्यक्रम जरीपटका में आयोजित किया गया। संस्था के अध्यक्ष महेश वठेजा के हस्ते ध्वजारोहण किया गया। इस अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में पूर्व विधायक डॉक्टर मिलिंद माने एवं वार्ड एक के नगर सेवक विकी कुकरेजा, महेंद्र धनविजय, प्रमीला मथरानी, सुषमा चौधरी, संजय चौधरी उपस्थित रहे। संस्था की ओर से राजेश धनवानी, हीरो मोटवानी, जिया शेख, दिलीप धनवानी, राम दलवानी, राजेश खत्री, घनश्याम लालवानी, भारत पारवानी, विजय जयसवानी, सुनील बत्रा, जय मूलचंदानी, हरीश मूलचंदानी, कमल हरवानी, किशोर धनवानी, अमित धनवानी, सन्नी धनवानी, दीपक धनवानी, मनोज माखीजा आदि पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने कार्यक्रम को सफल बनाया।
तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर आर्य विद्या सभा के अध्यक्ष अशोक कृपलानी दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय में घनश्याम दास कुकरेजा द्वारा तिरंगा फहराया गया। राजेश लालवानी सचिव आर्य विद्या सभा के सदस्य गण Rajiv Gyanchandani, H M Dayanand school, Abhimanyu Kukreja, Lalchand Lakhwani, Rajesh Kewal Ramani, प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय नागपुर और दुर्गा केवल रामानी, कविता हरिमानानी सिंगेल, कविता वेलानी प्रमुख रूप से उपस्थित थे। अपने अध्यक्षीय भाषण में अशोक कृपलानी ने भारत के संविधान में विश्वास दोहराया। घनश्याम दास कुकरेजा ने संस्था के बारे में अपने संबोधन में बताया कि कैसे भारत के प्रधानमंत्री प्रत्येक नागरिक को टीका लगवाने के सपने को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। प्राचार्य डॉक्टर राधा अनिल कुमार ने संस्था के बारे में अपनी रिपोर्ट में आर्य विद्या सभा द्वारा संचालित सभी शैक्षणिक संस्थानों की उपलब्धियों पर प्रकाश डाला। कोरोना महामारी द्वारा लाए गए इस कठिन समय में सभी शिक्षकों ने बहुत ईमानदारी से छात्राओं को ऑनलाइन माध्यम से पढ़ाने के लिए अतिरिक्त प्रयास किया है। कार्यक्रम का संचालन सिमरन ज्ञानचंदानी ने किया। कार्यक्रम की सफलता के लिए सभी प्राध्यापिकाओं, सभी कर्मचारी वर्ग सदस्यों ने कड़ी मेहनत की। पूरा कार्यक्रम सरकार द्वारा निर्धारित उपयुक्त मानदंडों के अनुसार मनाया गया। आज़ाद यूथ फोर्स वर्धामना द्वारा चंद्रशेखर आज़ाद मैदान पर गणतंत्र दिवस का उत्साह पूरे उत्साह के साथ मनाया गया, जिसके तहत खेल मैदान में तिरंगा फहराया गया। इसके बाद राष्ट्रगान के साथ सभी उपस्थित देश प्रेमियों द्वारा जोशीले नारों के साथ क्रांतिवीरों के बलिदान का स्मरण करते हुए तिरंगे को सलामी दी गई। क्लब के बच्चों द्वारा परेड एवं रंगारंग कार्यक्रम की प्रस्तुति दी गई। कार्यक्रम के दौरान विशेष आमंत्रित अतिथि संदीप कौशिक द्वारा मार्गदर्शन किया गया। कार्यक्रम के दौरान प्रमुखता से आज़ाद यूथ फोर्स की पूरी टीम, क्लब के बच्चे एवं स्थानीय ग्रामवासी उपस्थित थे। आज़ाद यूथ फोर्स महिला ब्रिगेड के हस्ते बच्चों में मिठाई और चॉकलेट वितरित की गई। प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी पंजाब नेशनल बैंक मंडल कार्यालय नागपुर द्वारा बुधवार को गणतंत्र दिवस समारोह हर्षोल्लास और उत्साह के साथ मनाया गया। आशीष चतुर्वेदी मंडल प्रमुख नागपुर के किंग्सवे परिसर में ध्वज फहराया गया। इस अवसर पर वरिष्ठ सुरक्षा प्रबंधक लेफ्टिनेंट कमांडर नीलेश पवार के नेतृत्व में करेंसी चेस्ट के सुरक्षा कर्मियों द्वारा तिरंगे को सलामी दी गई। तत्पश्चात सामूहिक राष्ट्रगान के साथ ही स्टाफ सदस्यों द्वारा देश के स्वतंत्रता संग्राम पर आधारित कविताओं और गीतों की शानदार प्रस्तुति की गई। इस अवसर पर प्रीतमूर्ति पांडे, सहायक महाप्रबंधक संदीप डोंगरे, सहायक महाप्रबंधक एन के गुप्ता, सहायक महाप्रबंधक के साथ ही मंडल कार्यालय नागपुर से मुख्य प्रबंधक गण संजय मंडपे, सचिन गतफने, दीपक चांदेकर और विभिन्न शाखाओं के शाखा प्रमुखों एवं स्टाफ सदस्यों द्वारा कोविड प्रोटोकॉल के अनुसार गणतंत्र दिवस मनाया गया।
नागपुर महानगर पालिका के एनडीएस दस्ते ने गुरुवार को आठ प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की और अट्ठासी हजार रुपए का जुर्माना वसूला। एनडीएस दस्ते ने आशीनगर जोन के अंतर्गत पाटनकर चौक स्थित गुज्जर सेलिब्रेशन लॉन के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की और पच्चीस हजार रुपए जुर्माना वसूला। इस तरह धरमपेठ जोन के अंतर्गत अमरावती रोड में मोती महल बार और जय भोले भोजनालय के खिलाफ कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना भी वसूल किया गया। इसी तरह सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत कुंदनलाल गुप्ता नगर में प्रकाश ढकाते और बापूजी अन्य नगर में घनश्याम शाहू के खिलाफ शादी समारोह में कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और अठारह हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में यह कार्रवाई की गई।
गणतंत्र दिवस पर पिछले अनेक वर्षों से जबरेश्वर शिव मंदिर में महाआरती का आयोजन होता है। इस साल कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर महाआरती के पश्चात प्रसाद का वितरण किया गया। अनेक लोगों ने इसका लाभ लिया। नगर सेविका एवं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की प्रदेश महासचिव आभा पांडे एवं महाराष्ट्र कांग्रेस व्यापारी आघाड़ी के अध्यक्ष अतुल कोटेचा के हस्ते प्रसाद वितरण किया गया। इस अवसर पर व्यापारी आघाड़ी के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने पर अतुल कोटेचा का शाल, बुके व श्रीफल देकर उनका सत्कार राजकुमार गुप्ता, उमेश चांगल, किशोर धाराशिवकर, रामकृष्ण गुप्ता, मनसुखलाल सोनी, ओंकारेश्वर गुरव द्वारा किया गया। इस अवसर पर आभा पांडे एवं पूर्व विधायक गिरीश व्यास ने अपने संबोधन में कहा कि यह कार्यक्रम अनेक वर्षों से आयोजित किया जा रहा है और मंदिर प्रशासन की सराहना की। अतुल कोटेचा ने व्यापार क्षेत्र में आने वाली समस्याओं को हल करने का आश्वासन दिया। कैट नागपुर की ओर से अध्यक्ष किशोर धाराशिवकर के हस्ते कोविशील्ड वैक्सीन का भी वितरण किया गया। कार्यक्रम के संयोजक राजकुमार गुप्ता, उमेश चांगल ने सभी मान्यवरों का आभार माना। इस कार्यक्रम को सफल बनाने में सर्वश्री रमेश चांगल, पुरुषोत्तम शर्मा, ध्रुव पारेख, मुन्ना गोठी, राघेश शर्मा, अरुण ढोले आदि का महत्वपूर्ण योगदान रहा। गांधी द्वार महाल व्यापारी सेवा मंडल के तत्वावधान में तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस हर्षोल्लास और उत्साह से मनाया गया। ध्वजारोहण मोहन नाटकर, सचिव राजेंद्र हाईस्कूल के हस्ते किया गया। प्रमुख अतिथि के रूप में पूर्व विधायक दीनानाथ पडोले, राजेंद्र हाईस्कूल की प्राचार्य नीता जाधव, योग गुरु चरडे, माया नाहटकर आदि उपस्थित थे। सभी अतिथियों का स्वागत मंडल सचिव तैयब आरिफ, तेज सिंह चौहान, वासुदेव माकड़े, पवन बजाज, अशोक वर्षे ने किया। इस अवसर पर मोहन नाहटकर, दीनानाथ पडोले का संबोधन बहुत ही सराहनीय रहा। कार्यक्रम का संचालन मिलिंद येवले ने किया और आभार तैयब आरिफ ने माना। इस समारोह में प्रमुखता से माधवराव तरार, गुरबच्चन सेहमी, सतीश गरजेलवार, योगेश खापेकर, राहुल गुप्ता, अभिलाष मोहबे, सम्राट वर्षे, जितेंद्र गड़ेकर आदि मान्यवर उपस्थित थे।
पूर्व वर्धमान नगर में स्थित Radhakrishna hospital and research institute में गणतंत्र दिन कार्यक्रम संपन्न हुआ। सन उन्नीस सौ बयानबे से मानवता की सेवा में यह अस्पताल सदैव अग्रसर रहा है। आज 31 वर्षों से हॉस्पिटल की ओर से जनता को अनेक सेवाएं दी जा रही है और नागरिकों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए योगदान दिया जा रहा है। पूरे उत्तर नागपुर में यह ऐसा एकमात्र हॉस्पिटल है जो अनेक सेवाएं देने में सक्षम है। आज यह हॉस्पिटल जिस मुकाम पर खड़ा है उसका श्रेय संपूर्ण कार्यकारिणी मंडल के सदस्यों व सहयोगियों को जाता है। हॉस्पिटल में गणतंत्र दिन हर्षोल्लास से मनाया गया। हॉस्पिटल के उपाध्यक्ष कन्हैयालाल मानधना के हस्ते ध्वजारोहण किया गया। इस अवसर पर हॉस्पिटल के सभी कर्मचारी और चिकित्सकगण उपस्थित थे। 26 जनवरी को हम सभी ने अपना राष्ट्रीय त्यौहार गणतंत्र दिवस बड़े धूमधाम से मनाया, परंतु शहर के कुछ गैर जिम्मेदार नागरिक ने हमारे कागज प्लास्टिक से बने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को रास्तों पर, गलियों, बगीचों, सार्वजनिक स्थानों पर बड़ी दयनीय अवस्था में फेंक दिया। हर साल की तरह इस साल भी राष्ट्रध्वज को सारंग कल्चरल फाउंडेशन के सदस्यों द्वारा सम्मानपूर्वक उठाया गया। फाउंडेशन के संस्थापक अध्यक्ष सारंग ढोक के नेतृत्व में उपरोक्त अभियान की शुरुआत वेराइटी चौक स्थित महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण करते हुए की गई। बाद में फाउंडेशन के सदस्यों द्वारा रमन साइंस सेंटर बगीचा, कस्तूरचंद पार्क, महाराज बाग बगीचा, तेलंगखेड़ी बगीचा, फुटाला तालाब, धरमपेठ परिसर पर घूम घूम कर राष्ट्रीय ध्वज को सम्मानपूर्वक उठाया गया। सारंग ढोक ने बताया कि हमारे ही देश में तिरंगे की ऐसी हालत है जो काफ़ी शर्मसार कर देने वाली बात है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह रही कि महाराष्ट्र सरकार द्वारा कागज प्लास्टिक से बने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाए जाने के बावजूद शहर में ऐसे राष्ट्रध्वज खुलेआम बेचे जा रहे हैं और इस साल फेंके गए राष्ट्रध्वजों की संख्या भी बाकी वर्षों की तुलना में अधिक पाई गई, जो कि बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। आईसीएआई की स्थानीय शाखा द्वारा आईसीएआई के छात्र कौशल संवर्धन बोर्ड ऑफ स्टडीज के तत्वावधान में दो दिवसीय सीए छात्र सम्मेलन की सफलतापूर्वक मेजबानी की गई। कार्यक्रम में दिल्ली, हैदराबाद, उड़ीसा, सूरत, केरल आदि जगहों से छात्रों की उत्साहपूर्ण भागीदारी देखी गई। समापन सत्र के मुख्य अतिथि Symbiosis Institute of Business Management के निदेशक प्रोफेसर डॉक्टर श्रीरंग अल्टेकर थे। उन्होंने कहा, जीवन में केवल एक चीज निरंतर है, परिवर्तन, मृत्यु, प्रतिस्पर्धा और आयकर। छात्रों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि कड़ी मेहनत का कोई भी विकल्प नहीं होता है। जीवन में आने वाली चुनौतियों का सामना करने के लिए हमें सदैव तैयार रहना होगा। अल्टेकर ने सीए छात्रों को प्रेरित करते हुए कहा कि युवा कल की शक्ति है और इसलिए उन्हें जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए सभी प्रतिकूल परिस्थितियों के लिए तैयार रहना चाहिए। Guest of honour CA Amar Agarwal ने सीए उम्मीदवारों से जीवन को बेहतरीन तरीके से जीने, धैर्य बनाए रखने और रुचि के अनुसार काम करने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि सफलता और कड़ी मेहनत प्राथमिक गुण है तथा पैसा व उत्पाद ऐसे फल है जो प्राथमिक गुणों पर ध्यान केंद्रित करने के बाद ही आपके पास आएगा।
महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था द्वारा संचालित Central India Group of Institution Lonara परिसर में आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर वार्षिक क्रीड़ा प्रमाण पत्र वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम में प्रमुख राज्य मंत्री डॉक्टर विश्वजीत कदम, पूर्व मंत्री doctor Anis Ahmad, managing director Gem Laboratories Kalmeshwar doctor Anwar Daud, CEO managing director Nitika Pharmaceutical Specialities Private Limited Ravleen Singh Khurana, director Muir Memorial doctor Vilas Shinde, director Volta Bangalore doctor Guru Shastri, Covid warrior doctor Owais Hasan, Congress महिला सेल अध्यक्ष नैश अली, जिला परिषद सदस्य कुंदा राउत, महाराष्ट्र कांग्रेस व्यापार एवं उद्योग सेल के अध्यक्ष अतुल कोटेचा, बजेरिया के नगर सेवक दीपक पटेल आदि मान्यवर उपस्थित थे। महाविद्यालय में विविध क्रीड़ा स्पर्धा जैसे cricket, volleyball, basketball, football, tug of war, badminton, kho kho, kabaddi आदि स्पर्धाओं का आयोजन किया गया था। इस स्पर्धा में विजेता छात्रों को ट्रॉफी व प्रमाण पत्र डॉक्टर विश्वजीत कदम के हाथों वितरित किए गए। छात्रों के सर्वांगीण विकास के लिए यह प्रयास सराहनीय है। डॉक्टर विश्वजीत कदम ने अपने भाषण में कहा कि आज के छात्रों के लिए पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद के क्षेत्र में भी आगे रहना बेहद जरूरी है। मनपा के विविध विभागों में हुई आर्थिक अनियमितता और कार्यपद्धति में हुए भ्रष्टाचार की जांच के लिए गठित समिति में सेवानिवृत्त न्यायाधीश एसपी मूले को नियुक्त करने का निर्णय लिया है। सत्र न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश एसपी मूले ग्राहक सुरक्षा न्यायालय में काम कर चुके हैं और मुंबई उच्च न्यायालय के रजिस्ट्रार भी रह चुके हैं। उन्हें कई जांच समितियों में काम करने का अनुभव है। मनपा मुख्यालय में स्टेशनरी घोटाले पर गठित जांच कमेटी की बैठक गुरुवार को हुई, जिसमें जांच समिति के अध्यक्ष अविनाश ठाकरे, विपक्ष के नेता तानाजी वनवे, एडवोकेट संजय बालपांडे, संदीप जाधव, सदस्य वैशाली नारनवरे, उपायुक्त निर्भय जैन, विधि अधिकारी सूरज पारोचे आदि उपस्थित थे। पिछली बैठक में निर्णय लिया गया था कि सभी विभागों की जांच के लिए जांच समिति के माध्यम से पुलिस आयुक्त को पत्र जारी किया जाएगा। चूँकि पुलिस आयुक्त का स्वास्थ्य ठीक नहीं था, अतः उन्हें डाक से एक पत्र भेजने का निर्णय लिया गया। उनके ठीक होने के बाद समिति के सदस्य उनसे व्यक्तिगत रूप से मिलेंगे और निवेदन देंगे। यह जानकारी समिति के अध्यक्ष अविनाश ठाकरे ने दी। विभाग ने समिति के समक्ष तीन लेखा परीक्षकों के नाम प्रस्तावित किए हैं। देश की आज़ादी के लिए नागपुर के क्रांतिकारियों का महान योगदान रहा है। इन स्वतंत्रता सेनानियों के कार्यों का सम्मान करते हुए उनके परिवारों के प्रति आभार व्यक्त करते हुए महापौर दयाशंकर तिवारी ने आज़ादी के अमृत महोत्सव वर्ष में शहर की नई पीढ़ी को स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में जानकारी देने के उद्देश्य से एक अभिनव अवधारणा पेश की थी। इसके तहत गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में इस पहल की शुरुआत शहीद शंकरराव महाले के नवाबपुरा स्थित आवास से हुई। उनके आवास पर विशेष नेम प्लेट लगाकर शहीद शंकरराव महाले को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, गांधीबाग जोन की अध्यक्षा श्रद्धा पाठक, उपायुक्त मिलिंद मेश्राम, पार्षद राजेश घोड़पागे और महाले परिवार के सदस्यगण मौजूद थे। महापौर तिवारी ने बताया कि नागपुर शहर में 301 स्वतंत्रता सेनानियों के घरों के सामने ऐसी ही विशेष नेमप्लेट लगाई जाएंगी। ब्रिटिश सरकार के खिलाफ 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में शहीद शंकरराव महाले ने सक्रिय रूप से हिस्सा लिया था। उनके पिता दाजीबाजी महाले को आंदोलन के दौरान गोली मार दी गई थी। इसके विरोध में नागरिकों ने नवाबपुरा में एक पुलिस चौकी में आग लगा दी थी। इसी आंदोलन का नेतृत्व शहीद शंकरराव महाले ने किया था। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण नागपुर महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। नागपुर महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने गुरुवार को बगैर मास्क के घूमने वाले अट्ठासी गैर जिम्मेदार नागरिकों पर कार्रवाई की और उनमें से हर एक से पाँच सौ रुपये के हिसाब से चौवालीस हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया। पिछले कुछ महीनों में एनडीएस दस्ते ने चौवालीस हजार से अधिक नागरिकों पर कार्रवाई की और दो करोड़ चार लाख रुपए से अधिक राशि का जुर्माना वसूला। शहर में आजकल मामले लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अब भी काफ़ी हद तक बरकरार है, लेकिन फिर भी नागरिक लापरवाह है और अब भी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी के नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। शहरी हिस्सों में बगैर मास्क के नागरिक खुलेआम बाजारों जैसी जगहों पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि खतरनाक साबित हो सकता है। इसके चलते उपद्रव खोजी दल द्वारा इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है। ऐसी हरकतों से वे खुद के तथा परिजनों के स्वास्थ्य के साथ साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।